एक समय था जब प्राचिन भारत में आयरवेद प्रभावकारी चिकत साखा केंद्र बिंदु समझा जाता था। लेकिन जैसे जैसे समय बीटता गया, इसने लगभग अपनी सारी प्रतिष्ठा खो दी। आलांके हाल के दिनों में लोग आयरवेद जैसे प्राकृतिक उप्चार प्रणालियों में भरोसा जता रहे हैं। वैदिक शास्त्रों और आयरवेद के आचारियों के शिक्षा पर आधारित इसके एक शमता को महसूस कर दशकों से नैचर वेदा आयरवेद के उध्थान के लिए समर्पीत है और अस्वस्थ मानवजाती को रोक के निवारन में लाब प्रदान कर रहा है। अब तक नैचर वेदा में साढ़े पाँच लाग से भी अधिक मरीज, फंडमेंटल सफ अयरवेदा, पोटिंटाइज्ट इवनानी और तेरपीट की योगा के अविनव समन्मय से लाब उठा रहे हैं। भारती चिक साविज्ञान का एक शेत्र में नैचर वेदा लोगों के पहले पसंद कैसे बना। रोक के मूल कारणों को पता लगाने के लिए नाखून के जाच, विशाप का विशलेशन और नाड़ि परिक्षन पर विशिश ध्यान। टॉक्सिन के निश्कासन को केंद्र कर सही प्रकार से समावेशन के लिए पाचन और अविशेशन को महत्वदेना और संपूर्ण महत्पूर्ण प्रणाली के कार्या कल्प पर जोड़ देना। अंततह पिड़ितों को नक्खेवलों की बिमारियों से राहत मिलती है बलके अधिकांश मामलों में बिमारी का कारण समावत हो जाता है और मरीज पूरी तरह से ठीक हो जाते हैं। प्रण में प्रण पर जाते हैं। नचर वेदा मेंस हेल्थ